Hello everyone, my name is Vikram Pratap Singh and welcome to HP Academy. कैसे हैं आप लोग? और आज एक नया सब्जेक्ट स्टार्ट करना है जो है law of limitation. ये माइनर माइनर लॉज के तौर पे इसको हम जानते हैं और ये एक्चुअली सिविल का पार्ट है। सिविल प्रोसीजर कोड के साथ ही हम इसको कनेक्ट करते हैं या किसी भी सिविल एक्शंस में हम इसको कनेक्ट करके देखते हैं। और इसको हमें बड़े क्योंकि इसका एप्लीकेशन बेस्ड ज़्यादा ही महत्व है, आपके इम्पोर्टेंस है इसकी, एप्लीकेशन बेस्ड इम्पोर्टेंस इसकी ज़्यादा है, तो हमें इसको इसी तरीके से डील करना है। और जहाँ कहीं भी कोई भी क्वेश्चन ऐसे अराइज होते हैं या कहीं भी ऐसी कोई सिचुएशन आती है जिसमें कि limitation का एप्लीकेशन है या कहीं भी अप्लाइड फॉर्म में कोई भी क्वेश्चन अगर आपसे पूछता है तो आप उन सब चीज़ों को डील कर सको। तो इसी तरीके से हमने कुछ इस, इसको फ्रेम कर रखा है limitation act का डिज़ाइनिंग जो है जिसको हम लेके चलते हैं। और साथ ही साथ इसको देखना है तो अगर आप दिल्ली judiciary देना चाह रहे हैं या मध्य प्रदेश आप देना चाह रहे हैं तो इन सब जगहों पे ना ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब limitation की बात होती है तो आप कहीं भी आप उठा के देख लो तो हर जगह आपको टाइम बाउंड मिलता ही है। कोई भी सूट आप सिविल सूट करने जाओगे तो limitation act उसके पैरेलल रन करता रहता है। तो कहने का मतलब है कि जब हम limitation act को हम डिस्कस करेंगे तो हम उन कनेक्टिंग लिंक्स को भी हम ढूंढेंगे जो कि दूसरे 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 सब्जेक्ट्स में हैं, दूसरे लॉज में हैं, इनके कनेक्शंस को उनको भी हम ढूंढते हुए उनको हम लेके चलेंगे। ठीक, तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि आपको law of limitation में क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। सबसे पहले तो मैं आपको इसको ब्रीफ डिस्कशन देता हूं और इन, इसमें काइंड ऑफ ओरिएंटेशन देता हूं कि कितने चीज़ों में ये बटा हुआ है और क्या-क्या प्रोविजंस हैं इसमें, और इन सारी चीज़ों को स्टार्ट करते हुए मैं स्टार्ट करता हूं इसको। ठीक है, तो अगर इसके नाम से ही देखा जाए तो the law of limitation, limitation क्या होती है? Limitation means kind of restriction, kind of restriction, एक लिमिट्स बना दी गई, ये चारों तरफ एक लिमिट्स बना दी गई, मतलब एक एरिया, एक फिक्स एरिया डिफाइन कर दिया गया जहां टाइम बाउंड कर दिया गया। और टाइम बाउंड क्यों कर दिया गया? क्योंकि कि किसी भी व्यक्ति के अगर किसी के पास कॉज ऑफ एक्शन है, then उस कॉज ऑफ एक्शन से वो कितने दिन के भीतर सूट फाइल कर सकता है। किसी के पास अगर अपील प्रेफर करने का राइट है तो उस राइट को वो कितने दिन में एक्सरसाइज कर सकता है। किसी को अगर कोई एप्लीकेशन लगाने की जरूरत पड़ रही या ऑर्डर के रिगार्डिंग कोई भी प्रोविजंस की जरूरत पड़ गई तो वो कितने दिन के अंदर उस राइट को अपने एक्सरसाइज कर सकता है।
क्योंकि यहां एक जनरल रूल ये है, you can not left open the face of the cause of action forever. मतलब कि आप कॉज ऑफ एक्शन को सपोज ये बाउंड्री ना होती तो जो व्यक्ति अपने उस राइट टू सू को एक्सरसाइज कर रहा है वो तो कभी भी करता। सपोज यहां अगर 2020 में किसी के पास कॉज ऑफ एक्शन है तो वो 2050 में अगर जाके एक्सरसाइज करे तो क्या ये इंटरेस्ट ऑफ जस्टिस के लिए या सोसाइटल इंटरेस्ट के लिए इजी होगा, सही होगा? ऑब्वियसली सही नहीं होगा, क्योंकि इतने के बीच में, इतने टाइम के बीच में हमेशा डिफेंडेंट को एक फियर लगा रहेगा। डिफेंडेंट, डिफेंडेंट इस फियर में जीता रहेगा कि उसके खिलाफ तो सूट फाइल होने वाला है, उसके खिलाफ तो सूट फाइल होने वाला है, इसी फियर में वो जीता रहेगा। तो ये सोसाइटल इंटरेस्ट या इंडिविजुअल इंटरेस्ट दोनों के लिए ये सही नहीं है। तो इक्विटी कहती है, इक्विटेबल प्रिंसिपल ऑफ law कहते हैं कि जब कभी भी आपके पास कोई कॉज ऑफ एक्शन है, then you have to exercise your cause of action within the limits, within the limits, within the limitations. What are the limitations? Limitation is a time bound. Actually है क्या, देखो किसी भी सिविल सूट के लिए देयर आर मल्टीपल limitations, लेकिन जब, जब कोई भी limitation टाइम के रिगार्डिंग होगा तो हम उसमें क्या ले आएंगे, उसको law of limitation से डील करेंगे। जब आप सेक्शन 9 ऑफ सिविल प्रोसीजर कोड डिस्कस कर रहे थे हम आपसे, section 9 of civil procedure code, तब मैंने आपको बताया था it is a gateway, gateway, it is a gateway, gateway to enter the, enter in the premise of civil procedure code. यही है जहां की अगर कोई भी suit, suit of civil nature का है, देन यहां कोर्ट के पास एक mandatory duty of obligation arise हो जाता है कि वो उस पर कॉग्निजेंस ले। This is section 9 of civil procedure code. Unless and until it is expressly or impliedly barred. Unless and until it is expressly or impliedly barred. So that is express bar. Express bar.
तो law of limitation is a bar, law of limitation is a bar which has been expressly mentioned in civil procedure code, और उसी के लिए एक स्पेसिफिक law बनाया गया है, that is law of limitation. It is a question of law, it is not a factual situation, rather it is a question of law which is to be taken into consideration when you are going to file your petition, uh, when, when you are going to file your application या सूट। तो law of limitation की यही डिमांड है। Suppose you have not filed the suit within the time prescribed by the Limitation Act, then what would be the consequences? क्या consequences arise होंगे उसके? आपका सूट जो है डिसमिस हो जाएगा, या आपका जो प्लेंट है रिजेक्ट हो जाएगा, या इनिशियल, इनिशियल स्टेजेस पे है तो आप कुछ रिलैक्सेशंस भी क्लेम कर सकते हैं, एक्सेप्शनल सिचुएशंस को भी क्लेम कर सकते हैं, एक्सेप्शंस को भी क्लेम कर सकते हैं, एक्सक्लूजन्स को क्लेम कर सकते हैं। अभी इन सब चीजों को मैं डिस्कस करूँगा। एक एग्जांपल के तौर पे मैं स्टार्ट करता हूं और आपको देखना है कि कैसे सिचुएशन अराइज होती है और हमें कहां इस चीज को देखना पड़ता है कि सिविल आपका law of limitation स्टैंड कहां करता है। सपोज ए और बी के बीच में कोई भी डिस्प्यूट अराइज हुआ और suppose dispute cause of action जो है, कॉज ऑफ एक्शन आज के दिन पे अराइज हुआ और उस कॉज ऑफ एक्शन के चलते ए को सूट फाइल करना है, ठीक है। ये सपोज उसके पास थ्री इयर्स का कॉज ऑफ एक्शन था, मतलब limitation जो है उसको सूट फाइल करने का limitation कितना था, थ्री इयर्स का था। सपोज ये ए कोर्ट में अपीयर होता है और इस दिन पे अपना प्लेंट लगाता है, सूट फाइल हो गया, law of limitation का मामला खत्म। अगर सपोज कि ए इसके बीच में, इस टाइम पीरियड के बीच में नहीं आया होता, नहीं अपीयर होता, फिर कहां था, बियॉन्ड जाके, इस limitation पीरियड के बियॉन्ड जाके, चलो बियॉन्ड द limitation. अब वो यहां अपना प्लेंट फाइल करता है, प्लेंट।
प्लेंट में आपको मेंशन करना होता है कि your suit is not barred by limitation act. It is it, it means it is a kind of declaration which civil procedure code requires for the institution of suit, because it is a requirement of law. कुछ क्वेश्चन देखो कि अगर सपोज कि बियॉन्ड रीजन, बियॉन्ड limitation जाके अगर उसने प्लेंट फाइल किया, देन क्या होगा? ऑब्जेक्शंस रेज होते हैं, ऑब्जेक्शन रेज होंगे, और ऑब्जेक्शन के दौरान अगर दूसरी पार्टी बी अगर उसने ये कहा कि इसका सूट जो है ये तो बार्ड बाय limitation है, एक बात। दूसरा, अगर कोर्ट को खुद से लगा, सुओ मोटो लगा कि ये तो सूट तो टाइम बार्ड है, देन उस कंडीशन में क्या करेगा कोर्ट? अगर रिजेक्ट कर सकता है, क्या कर देगा? प्लेंट को रिजेक्ट कर सकता है। Order 7 rule 11, order 7 rule 11 में ये बताया गया है, ये दिया गया है, ये मेंशन किया गया है कि the suit must not be barred by any law. तो सिचुएशन क्या है यहां? It, it is a situation where suit is barred by limitation act. तो कहने का मतलब है, और दूसरा एक, एक सिचुएशन और देख लेते हैं। दूसरा, अगर ये ऑब्जेक्शन नहीं रेज किए गए और लेटर स्टेजेस पे कोर्ट, कोर्ट को एनालाइज करने के बाद ये लगता है कि पार्टी का जो क्लेम है वो टाइम बार्ड है, देन वहां सूट को डिसमिस भी कर सकता है। इसका मतलब है it is a basic requirement of law that hits the materiality of proceeding. इस सूट के इंस्टीट्यूशन की जो मटेरियलिटी है उसको हिट करता है। तो this is limitation, this is importance of limitation act. अभी काफी चीजें अभी आपको डिस्कस करनी है, तो मुझे बस एक, एक आपको ओवरव्यू देना था कि आप इस चीज को समझो कि law of limitation स्टैंड कहां करता है। क्लियर? तो अगर, अ, चलिए आगे चलते हैं, इसमें इसी के, इसी के फॉर्मेट में ही आगे देखते हैं। इस एनालिसिस को देख के आपको क्या लगा, आपके मन में क्या आया? आपके मन में पहली बात यह आनी चाहिए, this is a law of alertness, this is a law of alertness.
Why alertness? Because law supposes that the person who seeks equity must come before the court with the clean hands. It may, it means you have to exercise some over, uh, uh, you have to exercise some over, uh, yeah, proactive actions regarding your claims. You have to take that step which is required by the civil procedure code. Got it? So यहां कह रहा है कि ये, ये अगर यहां प्रिस्क्राइब कर दिया कि आपके कॉज ऑफ एक्शन को इतने दिनों के अंदर रखना है, then you have to be alert about your rights. क्यों ऐसा क्यों है? क्योंकि अगर आप अलर्ट नहीं रहोगे तो आप अपने राइट्स को कहां, आपका, आपका राइट कहां डिटरमाइन हो पाएगा? law तो उसको डिसमिस कर देगा, कोर्ट तो उसको डिसमिस कर देगा, कोर्ट आपको उस चीज को एक्सेप्ट नहीं करेगा। Because of this it is a law of alertness. किसी भी प्रोसीजर में आप अगर देख लो उठा के, एक्सपीडियंसी ऑफ जस्टिस को प्रमोट करना, सिक्योर करना, that is the prime object of all the procedures. और कोर्ट एंड स्टेट दोनों, कोर्ट एंड लेजिस्लेचर दोनों ने इस बात का ध्यान रखा है, और कोर्ट के पास भी सफिशिएंट पावर है इस चीज को देखने का कि एक्सपीडियंसी सिक्योर की जा रही है नहीं की जा रही। क्योंकि जब judiciary की बातें आती हैं तो judiciary में अभी हम इस पे एसेज लिखना पड़ता है हमें कि डिले डिफीट्स जस्टिस लिखना पड़ता है, और इसका कॉन्ट्रेरी व्यू हमें, कॉन्ट्रेरी स्टेप्स जो हैं वो इस तरीके के लॉज को बना के रखे गए हैं जिसमें कि if you are alert then there is no chance of delay. Doctrine of laches, laches मतलब delay, is exception to the general rule. कौन सा है general rule? You must have to be alert. You must have to be alert while you are going to institute your suit. At that very moment, you must have to be alert. This is a situation, this is a kind of situation which you have to deal with.
क्लियर? तो कहने का एक सीधा और, अ, तात्पर्य ये है कि जेनेसिस यहां से है, रूल 9 से, प्रोसीजर सिविल प्रोसीजर कोड है, और उसके बीच में एक प्रोसीजरल, एक सब्सटैंटिव law का एक मिक्सचर है जो कि law of limitation के तौर पे यूज किया जाता है, जो कि आपके सिचुएशन को, आपके सूट की वाइटेलिटी को भी हिट कर सकता है। Question of law, this is requirement of law. It is similar to doctrine of res judicata, similar to, not in nature, in its content, because doctrine of res judicata also bars this suit from proceeding, and same goes with it. Law of limitation भी वही काम करता है। तो because it is a law of alertness, you have to be alert to file your suit within the time which is prescribed by this act, this code. Okay, चलिए आगे चलते हैं। अब हम आते हैं कि इस प्रोविजन को बहुत डिजाइन बहुत प्यार से किया गया है इसको, क्योंकि इसमें काफी अच्छी चीजें भी हैं और काफी स्पेशल चीजें भी हैं और उनको आपको जानना भी बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर ये जनरल रूल दे दिया गया तो कुछ ऐसी लेनियंसी भी तो होगी, लेजिस्लेटिव लेनियंसी भी तो होगी, जिसमें कि एक स्कोप दे रहा होगा कि अगर सपोज कि ह्यूमन एरर होते हैं, कोई भी बोनाफाइड मिस्टेक्स होती हैं, then उस सिचुएशन में ये प्रोविजन कैसे डील करेगा। तो इस एक्ट की अगर हम स्पेशलिटी को देखें तो इसको हम कुछ इस तरीके से बाइफर्केट करेंगे। तीन भागों में इसको हम बांटते हैं, इस एक्ट को हम तीन भागों में बांटते हैं। एक जो कि जनरल रूल है, जनरल रूल सेक्शन 3 में दिया हुआ है जनरल रूल। सेक्शन 3 इस law of limitation की कहते नहीं खूबसूरती है, जान है, सबसे बड़ी ताकत है। सेक्शन 3, सेक्शन 3 क्या कहता है आप समझो। सेक्शन 3 कहता है कि अगर आपको, आपके पास कोई कॉज ऑफ एक्शन है, cause of action is that point जहां से law limitation स्टार्ट होता है, पीरियड ऑफ limitation जहां से स्टार्ट होता है, जहां से कंप्यूटेशन हम करते हैं। तो from the very moment when you get the cause of action, तो law of limitation एक आपको एग्जाम्पल दे रहा हूं मैं कि law of limitation आपको एक मैक्सिमम पीरियड देता है, that is limitation period, period of limitation. और सेक्शन 3 डिक्लेयर करता है कि जब कभी भी आप अपने इस राइट को एक्सरसाइज करते हैं, जिस दिन से आपके पास कॉज ऑफ एक्शन आया है, then you have to exercise within time, within 1 year, whatever time, within 1 year. लेकिन अगर आपने यहां अगर सूट फाइल किया बियॉन्ड जाके, then your, your suit shall be dismiss, dismissed. Clear? तो आपको कहां फाइल करना है इसके बीच में? ये तो जनरल रूल है। एक्सेप्शनल सिचुएशन अब देखो, दूसरा क्या है? दूसरा हम इसके, इसके हम अगर, अ, law of limitation की बॉडी को हम एग्जामिन करें तो दूसरा रूल क्या है? एक्सेप्शन। जनरल रूल का एक्सेप्शन क्या होता है? जनरल रूल अगर ये है कि आपको सूट कॉज ऑफ एक्शन है आपके पास और आपको suit within time 1 year file करना है, तो अब इसका एक्सेप्शन क्या होगा? जनरल रूल का उल्टा होगा इसका एक्सेप्शन। इसका मतलब आप इसके दौरान भी आप सूट फाइल कर सकते हैं, इसके दौरान भी आप, आप सूट फाइल कर सकते हैं। कैसे? सपोज एक एग्जांपल देता हूं। सपोज आप यहां अपीयर होते हैं कोर्ट में और अपीयर होने के बाद कहते हैं कि कॉन्डोनेशन ऑफ डिले क्लेम करते हैं। आप यहां अपने सफिशिएंट कॉज को शो करते हैं कोर्ट के सामने, अपने उस ड्यू डिलिजेंस के एक्सरसाइज को भी आप शो करते हैं। उसके बाद दूसरी पार्टी के अनअफेक्टेड रहने वाले उस राइट को भी शो करते हैं कोर्ट में आके कि जिससे कि पार्टीज को ज्यादा लॉस नहीं हुआ है। ठीक है, मतलब उस बैलेंस ऑफ इंटरेस्ट को, बैलेंस ऑफ कन्वीनियंस, उन सबको भी शो करते हैं। तो यहां कोर्ट क्या कर सकता है? कोर्ट अलाउ कर सकता है। Court can grant the, uh, period of, uh, uh, period to institute a suit beyond, beyond 1 year. ये, ये जो मेंशन किया गया मैक्सिमम पीरियड ऑफ limitation जो, तो कॉन्डोनेशन ऑफ डिले अगर यहां अलाउ कर दिया गया, it means it is an exceptional situation, exception है ये। इसके बाद एक तीसरी सिचुएशन भी है, that is exclusion.
एक्सक्लूजन, एक्सक्लूजन का क्या मतलब, सेंस क्या है? एक्सक्लूड करना मतलब टाइम पीरियड में से कुछ टाइम को एक्सक्लूड कर देना। देखो, एक सूट फाइल करने जा रहे हैं आप, आपके पास ये कॉज ऑफ एक्शन आया, मतलब सपोज आज के डेट पे आपके पास डिक्री आई, आपको अपील फाइल करनी है। देखना एग्जांपल देखना, सपोज आज के, आज के डेट पे आपके पास डिक्री आई, डिक्री के विद इन थर्टी डेज आपको क्या करना है, अपील फाइल करना है। डिक्री के डेट से अपील का जो टाइम है वो स्टार्ट हो जाता है। टाइम स्टार्ट हो गया, ठीक है, टाइम स्टार्ट हो गया। अब आप यहां सबसे पहली चीज क्या देखते हैं कि आपके पास डिक्री की कॉपी होनी चाहिए अपील को प्रेफर करने के लिए। यही तो देखते हैं कि आपके पास डिक्री की कॉपी, आप जाते हैं कोर्ट में अप्लाई करते हैं डिक्री की कॉपी के लिए, किस लिए? कॉपी के लिए, या डिक्री या जजमेंट की कॉपी के लिए अप्लाई करते हैं। कोर्ट में आप गए, कोर्ट ने आपके 40 डेज लगा दिए डिक्री की कॉपी देने में, 40 दिन लगा दिया कोर्ट ने डिक्री की कॉपी देने में। अब क्या होगा, समझने की कोशिश करिएगा कि यहां ला-, यहां टाइम जो है इस पॉइंट ऑफ टाइम से ये कोर्ट में अपीयर हो गए। आपको पता है एक प्रोविजन रन करता है, एक मैक्सिम रन करती है, एक्टस क्यूरिया नैमिनम ग्रेवाबिट, मैंने कई बार रेफर किया इसको। That is act of the court shall not harm to any individual. और यहां क्योंकि ये कोर्ट की पेरिफेरी में था, कोर्ट के जुरिडिक्शन में था, देन पार्टीज का तो यहां कोई रोल ही नहीं है। तो क्या पार्टीज को कोर्ट के उस एक्ट के लिए लाइबल ठहराया जा सकता है? ऑब्वियसली नहीं ठहराया जाएगा। इसीलिए कुछ ऐसे प्रोविजन बनाए गए हैं जिनको कि हम एक्सक्लूजन कहते हैं। इसमें क्या होता है कि जिस दिन से आपने कॉपी के लिए अप्लाई किया है और जिस दिन आपको कॉपी मिलती है, ये जो मान लो ये 40 डेज का जो टाइम है, ये 40 डेज का टाइम आपका क्या होगा, एक्सक्लूड कर दिया जाएगा। जो रेस्ट ऑफ द, मान लो ये 20 डेज हो चुके थे, रेस्ट ऑफ द टाइम जो है आपको यहां से कैलकुलेट नहीं, यहां से कैलकुलेट करके 10 डेज और मिलेंगे आपको, 10 डेज और मिलेंगे। कहने का मतलब है जिस दिन आपने कोर्ट में अप्लाई किया और जिस दिन आपको कॉपी मिली, उतना टाइम के लिए जो वॉच चल रही है टिक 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 टिक, वो वॉच क्या होगी, स्टॉप हो जाएगी। ठीक, वो वॉच स्टॉप हो जाएगी, उस व्यक्ति को 30 दिन का एब्सोल्यूट टाइम मिला, मिलेगा, because this is a right conferred by law of limitation. अगर आपको 30 दिन का टाइम मिला हुआ है तो 30 का मतलब 30।
तीसवें दिन तक आपको पांच बजे तक, जब तक कि कोर्ट बंद नहीं हो जाती, आपसे कोई नहीं पूछने वा-, आने वाला है कि आपने सूट क्यों नहीं फाइल किया। अभी मैं आपसे ये सारी बातें डिस्कस करूंगा आगे। तो कहने का मतलब ये तीन चीजें हैं। एक जनरल रूल है जो कि कहता है कि you have to file within the limit period of limitation. Second one is, is an exception, जहां के टाइम स्टार्ट नहीं हो रहा रन होना, टाइम स्टार्ट नहीं होता, एक्सेप्शनल सिचुएशन में टाइम स्टार्ट नहीं होता रन होना, याद रखना, बाद में भी और चीजें क्लियर होंगी जब प्रोविजन हम डिस्कस करेंगे आपसे। तो यहां टाइम स्टार्ट नहीं होता रन, टाइम लैप्स हो चुका है और उसके बाद कोर्ट अलाउ कर देता है टाइम को, उसके बाद भी कोर्ट ने रीजनेबल टाइम अलाउ कर दिया। कॉन्डोनेशन ऑफ डिले की सिचुएशन है, डिसेबिलिटी की सिचुएशन है, या ऐसी सिचुएशन है। And third situation is that is exclusion, where time तो स्टार्ट हो गया है लेकिन बीच में कुछ ऐसे स्पेशल क्लॉजेस हैं जिनका कि बेनिफिट मिलता है, तब उस कंडीशन में उतना टाइम जो है वो एक्सक्लूड कर दिया जाता है। एक्सक्लूजन का मतलब जो कि काउंट नहीं किया जाता है। तो exclusion, this is exclusion, this is exception and it is a general rule. Section 3 deals with this general rule. Section 4 to 11 deals with exception and exclusion is 12 to 24. 12 to 24. इसके बाद दो स्पेशल प्रोविजन है, एक जो 29, 30 इनमें दिया हुआ है जो कि सेविंग प्रोविजन है, सेविंग क्लॉजेस, एंड दूसरा 25 to 27, that is prescription की बात करता है। Prescription, general rega-, general principles regarding the prescription, time regarding, regarding the prescription. ठीक है, ये सारी चीजें भी हम आपसे डिस्कस करेंगे। तो कहने का मतलब एक आपको ओवरव्यू मिल गया होगा, लेकिन अभी ओवरव्यू ही सफिशिएंट नहीं है। जब हम नेक्स्ट क्लास में आएंगे तब हम आपको बताएंगे कि इसमें ये प्रोविजंस तो दिए गए, लेकिन इनके साथ-साथ क्या स्पेशल बातें भी हैं, इसके तासीर को समझने की कोशिश करेंगे कि civil procedure, law of limitation की तासीर क्या है, इसका एक्चुअल नेचर क्या है, इसके लिमिटेशंस क्या-क्या हैं, कब क्यों इसमें सेक्शंस जोड़े गए, क्यों इनमें शेड्यूल जोड़े गए, क्यों इसमें आर्टिकल्स जोड़े गए, क्यों law of limitation को एग्जम्पशन के तौर पे यूज किया जाता है, कैसे राइट को वो कन्फर्ट करता है, कैसे राइट को वो टेक अवे करता है, ये सारी चीजें हम आपसे डिस्कस करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। ठीक है, तो ये एक तरह का जनरल रूल था। अभी, अ, नेक्स्ट क्लास में और भी चीजें क्लियर होंगी और होती भी जाएंगे। ठीक है, तो आप देखते रहो, एंजॉय करते रहो। Good luck, all the best.